नमस्कार साथियो, मैं आचारे रवी कुमार सर्दाना, टेरो का रीडर, वास्थू कंसल्टेंट, रेकी हीलर और पामिष्ट, आज के इस वीकली होरोस्कोब रीडिंग में आपका बहुत-बहुत स्वागत और अभिनंदन करता हूँ, आज का है हमारा वीकली रीडिंग, 6 ज कि किसी भी राशी की मैं रीडिंग बोलूँगा, पढ़ूँगा, तब बोलूँगा मैं डेट और बर्त की रेंज में है वो, दूसरा डिस्क्रिप्शन में भी होगा, तो अगर आप सिर्फ और सिर्फ अपनी रीडिंग जानना चाते हैं, तो उस टाइम लाइन पे जाके आप उसको सुन सकते हैं, दूसरा अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज सब्सक्राइब करिए, बेल का आइकोन जरूर दबाएं, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन हर बार जब भी अपलोड हो तुरंथ मिलता रहे, एक और बहुत ज इसमें होता है, हम कई श्टक करें, कई कई प्राब्लम है, और कई प्राब्लम उससे उपर भी होती है, जो कि हमारी वास्तु के कारण हो सकती है, तो अगर आपको अपने घर का, फैक्टरी का, दुकान का, मकान का वास्तु कराना हो, तो उसके लिए भी आप दिये गए 21 मार्स से लेके 20 अपरिल के बीच में हुआ और साथियों इनका कार्ड निकला है Wheel of Fortune Wheel of Fortune कहीं न कहीं साथियों में बताता है कि जिस तरीके से Wheel घूमता है नीचे से उपर उपर से नीचे चक्र चलता है ऐसे ही हमारे जीवन में भी चक्र चलता है और जो आगे आने वाला ये आपका सब्ता है में इस राशी वालों के लिए इनकी लाइफ में भी अगला हफता कुछ ऐसे ही जाने वाला है जो पीछे आपकी परशानियां रही वो इस हफते दूर होती दिखाई दे रही है आप Business में श्टक हो गए थे उससे निकलते दिखाई दे रहे है जॉब में कुछ प्राउबलम आ गई थी उससे निकलते दिखाई दे रहे है उसका reward आपको इस हफते मिलता दिख रहा है ये तो बोला जाता है ना हमारे आपी शास्त्रों में भी है कि जैसे करम करेंगे वैसे फल मिलेगा पाश्ट में आपके जैसे करम थे वैसे ही आपको इस सफते फल मिलते दिख रहे हैं तो जब वील है उपर जाएगा तो नीचे भी आएगा तो इस सफते हो सकता है किसी का उपर जा रहा हो वील किसी का वही वील downward trend पर हो तो अगर आपका period बहुत अच्छा चल रहा था इस अफ़ते हो सकता है यह जो आने वाला सकता है इसमें वो period उतना अच्छा ना रहे पर इसको accept तो करना है ना तो जब एक आपको एक guidance मिल गई है कि यह ऐसा हो सकता है तो उत्रे precautions लेके चलो business में problem आ रही है थोड़ा से back foot पर आ गए relation में problem आ रही है थोड़ा से back foot पर आ गए या आप और जैदा cordial हो जाओ उनके साथ और जैदा jail करने लग जाओ क्योंकि जो अगर कहीं stuck करो तो यह तो बताया ना कि पाश्ट करमों के कारण है तो वो करम आप कुछ नहीं धो सकते हो पर इस जनम में आप उन करमों को change कर सकते हो आज अच्छे काम करके तो यह अफ़ता आपका बहुत अच्छा जाए अगर मैं आपके सेथ के लिए बात करूं साथियों थोड़ा कई ना कई imbalance दिखाई दे रहे है मेरे को आपका mental और emotions में mentally and emotionally imbalance होंगे क्योंकि अगर आपका wheel वो नीचे को जा रहा है तो आप हो सकते हैं अपने को emotionally weak पाए पर mentally अगर आप अपने को strong रखते हैं तो इस face से आप easily निकल जाएंगे और आप जो अंदर घुटन मैसूस करें उसका भी एक तरीक है speak it out दूसरे से share करो बोलो अपने विचार दूसरे करो open up अपने को share करो जब आप यह करोगे तो यह हफता बहुत अच्छा बीता जाएगा थोड़ा सा exercise और योगा पे ध्यान दे तो एरिस राशी वाले यह था आपका इस हफते का इसको guidance मान के चले आपका हफता बहुत अच्छा जाएगा विश्यू all the best stay healthy, stay happy अब मैं अगला कार्ड टॉरस राशी यानि की वरिशेब राशी वालों के लिए लेता हूँ जिनका जन्म जो है 21 से लेके 20 माई के बीच में हुआ इसमें कार्ड निकला है king of sword king of sword बताता है कि हो सकता है इस हफते टॉरस यानि की वरिशेब राशी वालों को कुछ decision लेने पड़े तो मेरा ये suggestion है इस कार्ड के बेस पे कि वो decision जो है आप logical decision लीजेगा emotionally नहीं अगर वो decision आपने emotion से लिए ना भाव में बैगे अरे ले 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 उसका कहीं नुकसान ना हो जाए वो बूरा ना मान जाए अगर आप ये सोच के decision लोगे तो हो सकता है वो कहीं न कहीं backfire कर जाए आपको नुकसान दे जाए पर जब आप logical decision लोगे तो वो आपके favor में जाएगा दूसरा ये भी साथ ही हो सकता है कि जो आपके काम रुक रहे हो आपको या आपके किसी मिलने वालों को किसी administration में जो व्यक्ति हो higher authority में हो कोई lawyer हो कोई police वाला हो उससे आपका संपर्ख होता दिखाई दे रहा है तो जरूरी नहीं हो कि आपके लिए हो सकता है आपके किसी मिलने वाले के कोई परिशानी हो जिसको आप उस authority से मिलके solve करेंगे ऐसा इसमें मेरे को दिखाई दे रहा है अगर मैं आपकी decision है वो logical decision लोगे यानि कि दिल से नहीं दिमाग से लोगे तो अगर आपने दिल से decision लिया और वो अगर adverse हो गया उल्टा पढ़ गया तो उसका असर तो साथी दिल पर ही आएगा ना तो वो दिल का भी आपको ख्याल रखना है तो दिल का ख्याल रखने का एक ही तरीका है decision लेते समय emotional होने की जरूरत नहीं है बाकी अच्छा है higher authority से जब आप मिलके दूसरों के काम कराएंगे तो कहीं न कहीं आपको उसका reward मिलेगा आपका recognition बढ़ेगा समाच में आपकी इमान समान प्रतिष्टा बरेगी like a king इस हफते आप king की तरह behave करेंगे या आपकी life में एक ऐसा विक्ति आएगा जो इस तरीके से आपके साथ जैल कलता हुआ चलेगा सो ये हफता टारस राशीवानों के लिए बहुत अच्छा बीते आप मैं तीसरा कार्ड आजका लेता हूँ जैमनाई यानि की मिथुन राशीवानों के लिए जिनका जन्म 21 मई से लेके 21 जून के बीच में हुआ और इन लोगों के लिए कार्ड निकला है six of pentacles जैसे कि आप कार्ड में भी देख पा रहे होंगे कि एक व्यक्ति उसके हाथ में एक तराजू है और दूसरे से वह दूसरे को दे रहा है तराजू हमेशा SIMBOLIC होता है बैलन्स का तो जब आप बैलन्स करके चलोगे तो आपके साथ भी बैलन्स होगा दूसरा ये कार्ड जो है में इस कार्ड की आपके लिए guidance है वो ये है कि ये give to get है आपको अगर चाहिए ना तो इसके लिए आपको देना होगा ये आपको देना सिखाता है आपके पास जो भी है इस समय आप prosper है तो अपनी prosperity दूसरों में बाचिए आप energy से भरे हुए दूसरों में अपनी energy transfer करिए आप अगर सहत से माला माल है दूसरों को सहत के tip दीजिए कि वो कैसे healthy रह सकते हैं आप जो जो चीज भी आपके पास है उससे आप दूसरों को share करें तो जितना आप share करोगे ना जो नियम है give to get आप देते जाओगे आपको मिलता जाएगा ये card भी आपको इस हफते के लिए यही suggest कर रहा है तो आ आपके पास पैसा है पैसा दो विद्या है विद्या दो एनर्जी है एनर्जी दो सहत है सहत है दो प्यार है प्यार दो तो आप भी जानते हैं साथ ही जितना प्यार बांट होगे आपको कई फोल्ड होके वो प्यार मिलेगा तो जब आप इस तरीके से अपना ये हफता बित नहीं wish you all the best stay healthy stay healthy stay happy wish you all जैमनेज और मिथू राशी वालों के लिए इस हफते के लिए इतना ही अगला कार्ड में लेता हूँ cancer यानि की करक राशी वालों के लिए जिनका जन्म by June से तेई चुलाई के बीच में हुआ इनका कार्ड निकलाए साथियो five of events जैसे कि आप कार्ड में देख भी रहे हैं कि कुछ लोग जो है आपस में लड़ाई कर रहे हैं तो इस हफते आप लोगों के लिए भी ऐसा ही कुछ दिखाई दे रहा है कि हो सकता है कि आपकी life में भी कहीं कोई छोटे मुटे जगड़े फसाद कुछ ऐसा disagreement वगरा हो अपने कलीक्स के साथ अपने boss के साथ अपने business associate के साथ अपने family के साथ अपने relations में अपने friend में किसी के साथ भी ये इस हफते हो सकता है कहीं न कहीं आपको जगड़ा होता दिखाई दे जगड़ा तो यह हमारे लिए divine guidance है हमें already यह warn कर रही है कार्ड कि अगर ऐसा हो ना तो यह थोड़ा सा श्यांत हो जाओ ना जगड़ा बढ़ता कब है जब दोनों जने अपनी अपनी बात कहने पर आ जाते हैं आप थोड़ा सा पीछे हो जाओ भाई तुई ठीक है हो सकता है कि वह व्यक्ति उतना ठीक ना हो वह किसी ने कहा भी है ना argument में हो सकता है वह argument हम जीत जाएं पर ultimately relations अब खो जाते हैं तो उस argument में आप मत पढ़िये उस जगड़े में मत पढ़िये हो सकता है वह जगड़ा आप जीत जाएं वह argument आप जीत जाएं वह disagreement जो हो रहा है वह आपके favor में हो जाए पर आप वह relations खो देंगे वह चाहिए आपके professional relations हो या personal relations हो तो क्यों ना इस divine guidance को follow कर लें अपने को थोड़ा सा पीछे रख लें कि भाई तुई ठीक है जो कह रहे हो ठीक है मैं माल लेता हूं यह हफता निकल जाएगा फिर से सब कुछ ठीक हो जाएगा और अगर यह आप देखें कि अगर आपके ऐसे जगड़े होते रहे तो क्या आपके सेहत पे असर न पीरिट के लिए हैं अगर आप इस पीरिट से निकल जाते तो फ्यूचर आपका प्रॉमिसिंग है फ्यूचर में कहीं कोई दिक्कत नहीं दिखाए दे रही है पर आपको इस दोर से तो गुचर ना होगा और जितनी अच्छे से जितने स्मूथली जितने सेंसिबली जितने आप दिमाग का काम प्रयोग करके यानि की दिल का नहीं जगडे फसाद में ना पढ़के जितने आप इसका उप्योग करोगे प्रयोग करेगे इस काड की साहेता लोगे उतना ही आपका हफता अच्छा बीतेगा तो ये था कैंसर राशी वालों के लिए हफता बहुत अच् में हुआ इनके लिए निकला है दा मैजीशियन साथ योए कार्ड कहीं ना कहीं सजेश्ट करता है कि जो आप में मैजीकल पावर है जो आपकी मेंटल पावर है आप इस अफ़ते उसको यूज करके कुछ नए नए प्रोमोशन्स पा सकते हैं जॉब में अगर आपने इंट् पावर है उसको क्योंकि है आप में है तो उसको recognition मिलेगा और उसके कारण आपके business associates बढ़ेंगे आपका business और बढ़ेगा दूसरा कहीं ये कार्ड ये भी सजेश्ट करता है कि या तो आप किसी को guide करोगे या आपको कोई guide करेगा ये कार्ड सजेश्ट कर रहा है क्यों और द दिखाई देता है आपके लिए भी divine guidance यही है कि आप क्या कर रहे हैं किस तरीके से आप move कर रहे हैं क्या planning कर रहे हैं या आपको किसी को बताने की जरूरत नहीं है लोग बाग तो सिर्फ आपका magic देखें तो ये आपको अपने control करके चलना है कि वो जो आपकी अपनी power है guidance आपके लिए है कि अपने वो secret share ना करें कि जो काम आप कर रहे हैं उसके पीछे behind the scene आप क्या कर रहे हैं वो किसी को share करने की जरूरत रही है तो magician के लिए बाकी सेथ तो ऐसा मेरे को बहुत जादा कोई दिक्कत नहीं दे रहे है पर तब भी अगर आप alternate medicines पे जाएंगे कई अपने diet पे ध्यान नहीं दे रहे हैं यह card से ऐसा कुछ sense हो रहे है तो अगर आप इस अफते card के guidance मानते हुए अपनी सेहत के ऊपर ख्यार रखेंगे यानि कि अपनी diet पे control रखेंगे तो आपका सेहत पे भी control रहेगा so wish you all the best लियो राशी वाले आपका यह अफता बहुत अच्छा जाए सेहत मन जाए wish you all the best stay healthy stay happy अब मैं अगला card वर्गो राशी वालों के लिए लेता हूँ जिनका जन 24 अगस से 23 सेप्टेंबर के बीच में हुआ वर्गो यानि कि कन्या राशी वाले और इनका card निकला है the sun ये one of the my favorite card है क्योंकि एक card जो है ये fulfillment का, achievement का, success का, happiness का यानि कि जो जो हम अपने life में चाहते हैं न साथियो वो सब मिलता दिखाई दे रहा है इस आने वाले हफते में यानि कि अगर आपने फिर से कहें कि अगर खुशी जिसके आपको इंतजार थी आपने job के लिए apply किया था, मिलता दिखाई दे रहा है, promotion के लिए apply किया था, मिलता दिखाई दे रहा है कहीं आप relations में कोशिश कर रहे थे, marriage के लिए आप कोशिश कर रहे थे, वो आपके marriage संबंध होते दिखाई दे रहे है हो सकता है आपके घर में किसी का जन्म भी हो आपकी वंश्प्रधी भी हो तो ये कार्ड आपके पूरा फुल्फिल्मेंट का है आप देखे तो सूरे कितने अच्छे से चमकरार बच्चा कितना खुश है ये खुशी हमारे चेहरे पे तब ही आती है जब हमें सब कुछ मिलता ह यानि कि मान समान ये प्रतिष्टा खुशी सेहत फैमली फ्रेंड्स सब कुछ सब कुछ इस बार आपको मिलता दिखाई दे रहा है हेल्थ के लिए भी या आपके लिए काफी अच्छा कार्ड दिखाई दे रहा है अगर आप पिछले हफते या उससे पहले वाले समय में है वो काफी तेज होती दिखाई दे रही है अच्छी क्योंकि कारण क्या है कि जब आप इमोशनली और मेंटली स्ट्रॉंग होंगे शान्त होएंगे सारी अचीवमेंट होगी अंदर से आप खुश होंगे तो बाहर तो खुशी वो जलकेगी ही सेहत के ओपर उसका है राशी वालों के लिए बहुत अच्छा कार्ड है वर्गू आपका इह हफ्ता बहुत अच्छा बीत है तो विश्यू आल दा बेस्ट स्टे हेल्दी स्टे हैपी अब मैं अगला कार्ड यानि की तुला राशी वालों के लिए लेता हूं जिनका की जन्म 24 सेप्टेमबर से 22 अक्टूबर के बीच में हुआ है तो तुला राशी वालों के लिए यानि की लिबरा उनके लिए कार्ड निकला है फाइब ऑफ कुप्स ये कार्ड साथ यो कहीं न कहीं बताता है की आप कहीं न कहीं परशान हैं चीजों को लेके जो आपके साथ हो रहा है आपको जो में भी इस हफते आते दिखाई दे रहे हैं और वो डिप्रेशन का कारण भी होगा आपके पाश्ट करमाज पर अगर आप साथ ही इसमें ध्यान दें कि तीन जो कप है वो स्पील्ड है वो फैले वे दो कप भी भी सीधे खड़े भरे वे आपके साथ भी लाइफ में यही हो र प्रकड़े हुई है आपके सामने जो है यानि कि अभी भी जो आपके साथ है आपका जौब आपकी फैमिली आपका लव आपका रिलीशन आप उसको देख ही नहीं रहे हो आप उनमें बनाब इग्नोर कर रहे हो डिटेच्मेंट टाइप का हो रहा है आप डिप्रेशन में जा रहे हो जबकि अगर आप एक बार आँख खोल के देखो अपने सामने संसार को तो सब कुछ वैसा ही है थोड़ा सा खोने से आपकी दुनिया खतम नहीं हो जाती है यह तो चलती रहेगी ना अब आप इस आने वाले समय में उस समय को और अच्छा बनाओ क्योंकि प्रॉ प्रॉमिसिंग है पर वो प्रॉमिसिंग तब होगा जब आप इस स्तिती से बाहर निकल के आओगे क्यार हो गया ना छोड़ो लेट गो हो ना था हो गई मेरे से गलती हमारे साथ दिक्कत क्या होती है कि हम अपनी गलती नहीं मानते हैं होता ना कि हम लोग सबसे बड़े जो देखू यार मैंने गलती की accept कर लूँ ना मैं दूसरे से उमीद कर रहा हूं कि वो accept करें क्यूं मैं क्यूं ने accept कर लूँ तो जब मैं accept कर लूँगा वो स्तिती एकदम परिवर्तन हो जाएगी क्यूंकि मैं आपको क्यों इतनी जोड़ दे के बात कर रहा हूं अपका future पढ़े होगे कि नहीं यार मेरे को नहीं चाहिए नहीं ऐसा नहीं है सातियो हो गया जाने दो इससे बाहर निकलो अगर आप ऐसा नहीं करते हो तो इसका एड़र्स इफेक्ट आपके आने वरे रिलेशन्स और आने वाले सेहत के ओपर भी पढ़ेगा तो क्यों अपनी उस चीज के लिए सेहत खराब करो जो समय निकल गया वो समय तो वापस आना नहीं है रिलेशन्स भी कुछ खतम होगे हैं तो वो भी वापस नहीं आने आप उन रिलेशन्स को इंप्रूव करने की या नए रिलेशन्स बनाने की सोच सकते हैं जो कि आपके काड में दिखाई दे रहे है तो जब ये डिवाइन गाइडेंस है कि ऐसा प्रॉमेसिंग है आपका फ इसको आप चूज करके आगे बढ़ोगे फ्यूचर आपका बहुत अच्छा जाएगा तो ये था तुला राशी वालों के लिए यह आफता आपका बहुत अच्छा जाए वी शू आल दा बेस्ट स्टे हैल्दी स्टे हैपी अब मैं अगला कार्ड स्कॉर्पियो यानि की व रखती जो है कुब बोज लेके आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है धकेल रहा है चीजों को तो ये कार्ड स्कॉर्पियो राशी वालों को बता रहा है कि इस हफते ऐसा हो सकता है उनके साथ कि वो जो काम के बोज में बहुत जैदा उन्होंने अपने उपर दन रिस्पॉं कास्बिल्टी में दबे चाले जा रहे हैं उसके नीचे वो आगे उबर ही नहीं पा रहे है और उसका असर उनके आउटपुट पे उनके रिजल्ट पे उनके रिलेशन्स पे उनकी सहत पे सब जगा आ रहा है तो आप भी देखना मैंने अगर मेरी शमता 10 किलो उठाने की है मैं अगर 15, 20, 25 के लिए उठाऊंगा तो मूव कैसे करूँगा मूव कर दे के लिए मेरे को सिर्फ एक ही काम करना है कि वो जो वजन है मैं उसको कम कर दो किसी ने कहीं लिखा भी था पड़ा था मैंने कि अगर जीवन का अनन्द लेना है तो आप एक शाय कम कर दो सफल का अ हो सकता है आपने अपने रिलेशन के उपने उपर बहुत दे लिए औरे मेरे को इसका इसका सबका करना है मेरे को क्यों भाई उनको मौका दो अपना करने का डेलिगेट करो अब ये डेलिगेशन आपको अपने जॉब में भी अपने ऑफिस में भी अपने बिजिस में भी औ आपका काम में हाथ बटाए केवर आपका जिम्मा नहीं है, आप family के head हो, family हो सकते हो, सारा काम आप करें साथी हो, ऐसा जरूरी नहीं है, बांड दो ना सब में, ऐसे office में आप बहुत सक्षम हो, अच्छे हो, expert हो, पर आप ये शम्ता है, अपने को हर्कुलिस मत समझें कि सारा काम आप खुद कर लोगे बांट दो और जितनी ज्यादा आप ये काम बांटोगे delegate करोगे ना वो चाय होम फरंट पर हो या ओफिस फरंट पर आपका बोच कम हो जाएगा बोच कम हो जाएगा तो आपका चलना असान हो और आपकी success आपके हाथ में आ जाएगी है ना अब अगर आप ऐसा नहीं करते तो क्या होएगा जब आप बोच तले दबे होगे हो अब आप emotionally भी वीक पढ़ रहे हो physically भी पढ़ रहे हो तो उसका सीधा सादा असर आपकी health के उपर पड़ेगा तो साथी जो health आपकी है काम तो कोई और कर भी लेगा अगर आप बिमार हो गए तो आपकी शरीर को ही वो बिमारी जहिलनी पड़ेगी ना तो आपकी wife ना आपके husband ना बच्चे ना माता ना पिता ना दोस्त जो भी है वो अपने अपने शरीर के स्वामी आप अपने शरीर के आपको अपने शरीर का ख्याल खुद रखना है और उसके लिए divine guidance यह है कि अपने काम को जो है आप दूसरों में माटना शुरू कर दो उतना burden लो जितना जरूरी हो जितना आपके लिए ठीक हो जितना एक समाने वक्ति मैं कहीं से भी यह नहीं कहना चारा यह suggestion नहीं करना चारा कि आप अपने जिम्मेदारियों से भागो नहीं पर उतनी जिम्मेदारियां भी जैसे कई हम movies में भी देखते हैं दो हैं कि वह एक को परिवार की लड़की है वह शादी भी नहीं कर रही है और बहें भाईयों को पढ़ाती चले चारी जा रही है और उसके बड़े होने के बाद बहें आपका काफी अच्छा मेरे को दिखाई दे रहा है, so wish you all the best और Scorpio राशी, व्रिश्यव राशी वालों के लिए आपका हफता बहुत अच्छा जाए, stay healthy, stay happy, अब मैं अगला कार्ड, Sagittarius यानि की धनुराशी वालों के लिए लेता हूँ, जिनका जन्म 23 नमंबर से 22 दिसंबर के बीच में हुआ, Sagittarius धनुराशी वाले, इनका निकला है, 8 events, सात्यों ये कार्ड कही न कही हमें सजेश्ट करता है, कि ये हफते आपका जो है, कोई decision लेने का time आगया है, आप अब तक जो procrastinate कर रहे थे, अपने कामों को टाल रहे थे, वो time खतम हो गया, उसको बंद करना होगा आपको, इस हफते आपको तुरंत decision लेना होगा, move fast, अ आपको कई चीजे excitement भी होगा, success भी मिलेगी, happiness भी मिलेगी, पर उसकी एक ही कुंजी है, एक ही चाबी है, वो है quick decision, कुछ चीजे और आपको इसमें ध्यान जरूर देनी पड़ेंगी, ये सफते अगर आप कहीं पैसा invest करने जा रहे हैं, तो वो आपको थोड़ा सा ध्यान र decision लेना है, investment के लिए वो decision लेना है, otherwise वो आपको loss दे सकता है, otherwise जो आपने planning कर रहे थे, जो रुके हुए थे, जब उसमें आप decision लोगे, तुरंत करोगे, तो आपकी सफलता कदम चुमेगी, आपको नया job offer हो सकता है, नया business venture मिल सकता है, और इस कारण हो सकता है, आपको travel भी मिले, पर एक बार मैं आपको जरूर याद दिलाना चाहूंगा, हमारा period बहुत अच्छा नहीं चल रहा है, तो अगर आपको travel करने के जरूरत पड़े, तो social distance maintain करते वे चलिएगा, प्लस बाहर का खाना invite करिएगा, तो ये था हमारा धनूराशी, Sagittarius वाले के लिए, बहुत सच्छा कार्ड है, achievement का कार्ड है, काफी मिलता हूँ दिखाई दे रहा है, so wish you all the best, stay healthy, stay happy, अब मैं अगला कार्ड, Capricorn यानि की मकराशी वालों के लिए लेता हूँ, जिनका जन्म 23 दिसंबर से 20 जन्मरी के बीच में हुआ, और इनके लिए निकला है, 10 of cups, बहुत खुशाल फैमिली, wife, friend, बच्चे, बच्चे खेलते हुए दिखाई दे रहे, तो यह सब क्या symbolize करता है, यह जो आपका आने वाला हफता है, आने वाला सब्ता है, यह बहुत अच्छा बीटेगा, खुशियों बढ़ा होगा, achievement वाला होगा, प्लस family bonding बहुत बढ़ेगी, आ even family क्या, आपके relations, आपके friends के साथ, आपके colleagues के साथ, आपके senior, junior, business associate, सब के साथ यह हफते आपके relations में बहुत अच्छा improvement होने जा रहा है, और जब इस तरीके से हमें खुशियां मिलती हैं, क्योंकि जब हमारे परिवार हमारा साथ होता है, साथ हमारा परिवार, हमारे दोस् मेरे परिवार के सदस्य, मेरे business associate, सब मेरे साथ हैं, तो एक जो अंदर से खुशी निकलेगी, तो जब खुशी निकलेगी, तो आप उसको खुशियों को बांटोगे भी, क्योंकि वो आपके चेहरे पर आएगा, आपके बच्चों के चेहरे पर आएगा, तो कुल मिला के का समय है, अच्छा समय का मतलब है, आप और ज्यादा अपना output देने में सक्षम हो जाएंगे, आपको सब का support मिलेगा, बहुत अच्छा समय बीतने वाला यह आपका हफ्ता, कहीं पर मेरे को इसमें कुछ negative होता नहीं दिखाए दे रहा, और सेहत से भी आप माला माल होते दिख करिएगा, so wish you all the best, सभी मकर राशी वालों के लिए, आपका हफ्ता बहुत अच्छा जाए, stay healthy, stay happy, अब मैं अगला कार्ड लेता हूँ, Aquarius यानि की कुम राशी वालों के लिए, जिनका जन्व 21 जन्वरी से 19 February के बीच में हुआ, और इनका कार्ड निकला है साथियो, the lovers, जैसे कि आप देख रहे हैं, कि एक male female है, दोनों nude दिखाए गया है, nude हमेशा purity का संकेत होता है, कि ये कार्ड आप बता रहा है, कि आप जितनी pure form में, जितनी purity से अपने relations बना के रखोगे, again वो relations केवल जरूरी नहीं, आपके दोस के साथ, आपकी lover के साथ, फियांसी के साथ हो नहीं, कोई भी relation, वो चाहिए आपके business relations हो, या personal relations हो, उसमें जितनी आप purity रखोगे, उतने आपको जो आपको भगवान का आशिरवाद है, उतना जैदा मिलेगा, ठीक है, दूसरी इसमें एक चीज़ोर बड़ी important है, कि जो आपके साथ female है, आप चाहिए male हो या female हो, यह बात दोनों के लिए लागू हो रही है, कि आपकी life में एक ऐसी female जरूर इस सफते दिखाई द करेगी, जो आप से emotionally strong है, और अगर आप कहीं weak पढ़ रहे होगे, क्योंकि उसको direct एक तरीके से universe से वो इस सफते एक आशिरवाद मिलता दिखाई दे रहा है, और अगर आप उस से direct pure form में connect होगे, तो वो आप में भी transfer होती दिखाई दे रही है, तो मतलब अगर वो जो female है, आपके घर की mother, आपकी wife, आपके बच्चे, आपकी कोई friend, even आपकी boss, आपकी कोई junior, कोई भी हो सकती है, कोई भी relation हो, आप male, female, कोई फर नहीं, तो दोनों के लिए, मैंने इसलिए repeat किया, दोनों के लिए लागो हो रहा है, क्योंकि जब हम लोग female की बात करते हैं, तो अक्स emotionally strong करेगी, relations थोड़े से आपके, अगर आप ध्यान नहीं दोगे, बंपी relations हो सकते हैं, जो खासकर जो आपके affair वाली हो, अगर मैं बात करूँ, उसमें थोड़े से आपके उचनीस हो सकता है, पर उसमें अगर आप expectations खतम करके, एक pure energy के साथ आप अगर उससे जुड़ोगे, तो वो relations प्रकार होंगे, तो expectations खतम करके, इस हफते एक दूसरे नजरिये से, अपने फ्यांसी को, अपने फ्रेंड को देखने की कोशिश करिएगा, एक नया आयाम मिलेगा आपको, बाकि सेहत में अगर मैं बात करूँ, तो अगर कहीं कुछ सेहत आपकी गड़बर होती है, तो एक second opinion जरूर ले लिजेगा, क्योंकि हो सकता है, जो पहली opinion मिले हो सकता है, वो उतनी आपके लिए सही ना हो, तो divine guidance है, एक second opinion जरूर ले लिजेगा, अगर इस card में देखें, तो एक लड़का, एक व्यक्ती जो है, एक टांग पर एक डाल से उल्टा लटका हुआ है, पर फिर भी अगर आप देखें, उसके चेहरे पर बड़ी शान्ती है, उल्टा लटकना साथी यो असान नहीं होता, पर उसके बावजूद भी उसके चेहरे पर शान्ती है, तो ये card कहीं न कहीं आपको suggest कर रहा है, कि इस सफते आपको कुछ sacrifices करने पड़ सकते हैं, patience रखना पड़ेगा, आप जो सोच रहे हो कि आपको मिले तुरंत मिलेगा, ऐसा नहीं है, आपको patience रखना पड़ेगा, वो चाहे आपके business में हो, job में हो, relations में हो, कुछ भी हो, patience रखिए, और जब आप patience रखेंगे, तो results च चाहेंगे, दूसरा एक चीज और इस कार्ड की जो खूबी है, that is let go, छोड़ दो, आपके साथ किसी ने बुरा किया, छोड़ दो, आपको किसी ने धोका दिया, छोड़ दो, आपको कोई अप्यार नहीं करता, छोड़ दो, आपसे किसी ने बात करनी बंद कर दी, छोड़ छोड़ दो, जाने दो, तो जब आप एक बात, जाने दो का मतलब या नहीं कि ठीक है, मैं भी नहीं बोलूँगा, या मैं भी नहीं बोलूँगी, नहीं, जाने दो का मतलब है, it's okay, it's okay, उसने ऐसा कर दिया, कोई बात नहीं, मैं ऐसा नहीं करूँगा या करूँगी, तो जब इस्तिती के साथ आप लेट गो करते हो ना, तो वो आपके अंदर से चीजे साफ हो जाती हैं, तो जब अंदर से चीजे साफ होती हैं, अब अगर देखे कि इसके पीछे यहाँ पर रोश्नी, यानि कि achievement होना है, success मिलनी है, पर वो success का रास्ता, sacrifice से होके निकल रहा है, patience से होके निकल रहा है, जो आपने project अपने बनाए थे, उस पे एक नए look दे के, यानि कि पुराने तरीके छोड़ दो ना, हो सकता है, आपको सफलता है, इसलिए उसमें ना मिली होता है, क्योंकि आप पुरानी चीजे पकड़ के बैठे हो, पुराने तरीके छोड़ दो, एक न और प्रगाड करिए, अच्छा कार्ड है, बिगनिंग के लिए, और जहां कोई स्टक हो गया, उसके लिए बहुत अच्छा divine guidance है, तो यह पाइसे यानि की मीन राशी वालों के लिए, इतना ही guidance था, divine guidance, तो विश यू आल दा बेस्ट, स्टे हेल्दी, स्टे हैपी, तो साथ यह था, इस सफते, यानि की 6 जुलाई से लेके 12 जुलाई तक का टैरू कार्ड के माधियम से weekly horoscope prediction, जरूर मेरे को ऐसा लगता है, आप लोग इसे resonate कर पाएंगे, और प्लीज इसको comment section में लिखना ना भूलिए, और अब तक आपने अगर मेरे channel को subscribe नहीं किया, तो उसको subscribe ज